स्वागत है आपका प्योर पॉलिटिक्स में। पिछले कुछ दिनों में आपने देखा हो कि जिस तरह से कांग्रेस में सोनिया गांधी एक्टिव हैं, राहुल गांधी और प्रियंका गांधी एक तरह से स्क्रीन से गायब हैं। सोनिया गांधी ने कमान संभाल ली है संसद से सड़क तक। संसद में उन्होंने कई सारे मुद्दों को उठाया, जिसमें कि मसलन Facebook, Twitter, social media giants किस तरह से इंडिया की डेमोक्रेसी को हाईजेक करने की कोशिश कर रहे हैं, माल न्यूट्रिशन की प्रॉब्लम, इसके अलावा जिस तरह से महंगाई बढ़ी है, इन सारे मुद्दों पर जीरो आवर में सोनिया गांधी एक्टिव थी। राहुल गांधी उतने एक्टिव नहीं थे। तो क्या ये सिर्फ जो स्ट्रैटेजी है सोनिया का फ्रंट फुट पे आके खेलना, वो जी ट्वेंटी थ्री के जो नेता हैं, जिस तरह से जो कांग्रेस से असंतुष्ट नेता हैं, उनको रेन करने के लिए, उनको काबू करने के लिए, ताकि वो अपने बच्चों को उस आक्रमण से बचा सकें, या सचमुच कांग्रेस में कोई आमूलचूल परिवर्तन करने की दिशा में कांग्रेस अध्यक्षा जो हैं वो कोशिश कर रही हैं। तो प्योर पॉलिटिक्स में बात कांग्रेस में मचे बवंडर की। अगर आप याद करें 2009 का लोकसभा चुनाव, 2009 के लोकसभा चुनाव में बीजेपी में लालकृष्ण आडवाणी जो उस पूरे चुनाव के कैंपेन के चेहरा थे, उस पर बीजेपी को सफलता नहीं मिली थी। और उसके बाद जो पहली पार्लियामेंट्री पार्टी की मीटिंग हुई थी, उसमें पार्लियामेंट्री पार्टी के सारे सदस्यों ने, यशवंत सिन्हा, शत्रुघ्न सिन्हा से लेकर सबने लालकृष्ण आडवाणी के इस्तीफे की मांग की थी और उसके बाद लालकृष्ण आडवाणी ने इस्तीफा दे दिया था। आ, ये नहीं कि वो टाल मटोल करते रहे, बल्कि उन्होंने इस्तीफा दिया और उसके बाद दो नए अपने डेप्यूटी यानी कि सुषमा स्वराज को लोकसभा में विपक्ष का नेता बनाया गया, जो कि पहले लालकृष्ण आडवाणी थे। राज्यसभा में अरुण जेटली ने चार्ज संभाला। तो बीजेपी ने तुरंत से हाथ से सीख लेते हुए अपने घर में जो जिसको कहते हैं जनरेशनल चेंजेस, उसको इम्प्लीमेंट किया और सुषमा स्वराज, अरुण जेटली उस पार्टी के नए चेहरे बनकर उभरे, जिन्होंने एक तरह से 2010 से लेकर 2014 तक मनमोहन सिंह सरकार की जो एक तरह से करप्शन के चार्जेज, टू जी घोटाला, कॉमनवेल्थ घोटाला, इन सब के कपड़े फाड़ने में जो सबसे बड़ा कंट्रीब्यूशन था अन्ना आंदोलन के साथ में, कि अगर मनमोहन सिंह को डिस्क्रेडिट करना तो उसमें सुषमा स्वराज, अरुण जेटली का बहुत बड़ा योगदान था अन्ना हजारे के आंदोलन के साथ में। लेकिन अगर आप देखें कि कांग्रेस के घर में क्या चल रहा है, चुनाव में चारों राज्यों में कांग्रेस की हार हुई, लेकिन उस हार के बाद उस हार का पोस्टमार्टम करने के के लिए जो सीडब्ल्यूसी की बैठक बुलाई गई, उसमें एक स्मार्ट मूव के तौर पे सोनिया गांधी ने कहा कि अगर उनके इस्तीफे से, अगर गांधी परिवार के होल्ड कम करने से कांग्रेस का भला हो सकता है तो उसके लिए तैयार थे, तैयार हूँ। चूँकि उनको ये पता था कि जैसे ही वो ये वाक्य बोलेंगी वैसे ही कांग्रेस के जो बाकी मेंबर हैं वो कहेंगे नहीं नहीं, सोनिया को रहना चाहिए, सोनिया जब तक है कांग्रेस का वही संभाल सकती है। और वैसा ही हुआ सीडब्ल्यूसी की बैठक में सारे सदस्यों ने कहा कि सोनिया गांधी का नेतृत्व उन्हें मंजूर है। अब सवाल था कि ये जो स्ट्रैटेजिक मूव था वो किस लिए था? वो निश्चित रूप से राहुल गांधी और प्रियंका गांधी को उस आक्रमण से बचाने के लिए था, जो कि सीडब्ल्यूसी के मेंबर और जो जी ट्वेंटी थ्री है उसके सदस्य उनके ऊपर अटैक करते। उसके बाद से आपने देखा होगा कि जो जी ट्वेंटी थ्री के नेताओं से मिलना, चाहे गुलाम नबी आज़ाद हों, चाहे जिन नेताओं ने आक्रमण किया था आनंद शर्मा, उन सबसे सोनिया गांधी ने अलग अलग मुलाकातें करके उनको कन्विंस करने की कोशिश की। इसके अलावा संसद में भी सोनिया गांधी जो अब तक आपने देखा होगा कि संसद में कई सालों से उस तरह से मुखर नहीं थी, उन्होंने संसद में जीरो आवर में लगातार पिछले दो तीन हफ्तों में उन मुद्दों को उठाया जो जनता से जरूरी मुद्दे थे। Rahul Gandhi निश्चित रूप से जो उनकी पुराना जो उनका पैटर्न है उसके हिसाब से वो एब्सेंट रहे, वो अनुपस्थित रहे उन मुद्दों को उठाने में। सिर्फ जो उन्होंने एक मुलाकात की वो हरियाणा में हुड्डा से, क्योंकि उन्हें जो लगता है Rahul Gandhi को कि जो बाकी जी ट्वेंटी थ्री के जो नेता हैं वो एक तरह से पेपर टाइगर हैं, उनका कोई इलेक्टोरल जिसको कहते हैं स्ट्रेंथ नहीं बचा है, वो सिर्फ बयान देने वाले नेता हैं और जनाधार इन ये खो चुके हैं। उनमें से जो कुछ नेता हैं जिसमें कि हुड्डा हैं, और हुड्डा भी खास करके जो हुड्डा के बेटे हैं उनसे उनकी अच्छी केमिस्ट्री है, इसलिए उन्होंने उनके साथ मुलाकात की और उनको लगता है कि हरियाणा में जो जाट वोटर है उसमें कम से कम हुड्डा की पैठ है, इसलिए हुड्डा को कंपनसेट करना ज़रूरी है। अब सोनिया गांधी का जो ये एक्शन था, जिस तरह से हाइपर active हुई हैं, सवाल ये है कि कांग्रेस, जिस तरह से प्रशांत किशोर ने कहा है कि कांग्रेस का रिवाइवल इस सेटअप में काफ़ी मुश्किल है, क्योंकि कांग्रेस पार्टी लड़ने जो स्ट्रीट पॉलिटिक्स है वो करना भूल गई है। कई सालों से उनका ऑर्गेनाइजेशनल सेटअप, मेंबरशिप ड्राइव नहीं हुआ है, तो वैसी पार्टी 10 करोड़ वोट लाने के बाद भी नरेंद्र मोदी को चैलेंज नहीं कर सकती 2024 में। और खास करके उन राज्यों में जहां पे बाइपोलर पॉलिटिक्स है, अगर गुजरात की बात करें जहां पर जहां पे बाइपोलर पॉलिटिक्स है, जहां पे हिमाचल की बात करें जहां बाइपोलर पॉलिटिक्स है, छत्तीसगढ़, राजस्थान, मध्य प्रदेश, जहां पे कांग्रेस कम से कम मजबूत स्थिति में है, वहां पर भी वो उस तरह से कॉन्टेस्ट करने की स्थिति में नहीं है, क्योंकि कांग्रेस एक चुनाव के पहले जागती है, चुनाव के पहले active होती है। और चूंकि सोनिया गांधी का ये तर्क था, चूंकि कांग्रेस में ऑर्गेनाइजेशनल चेंजेस होने हैं, ऑर्गेनाइजेशनल इलेक्शन होना है, तो इस मौके पर उस तरह की बड़ी कार्रवाई करना संभव नहीं है, क्योंकि कांग्रेस का नया अध्यक्ष चुना जाना है। अब सवाल है कि ये सारी जो बातें सोनिया गांधी फायर फाइटिंग कर रही हैं, वो Rahul Gandhi की फिर से ताजपोशी होने के लिए, जो ऑर्गेनाइजेशनल चुनाव होने हैं उसमें फिर से अध्यक्ष उन्हें बनाने के लिए कि तब तक जो थोड़ा माहौल गरमाया हुआ माहौल है वो शांत हो जाए और उसके बाद उस शांत माहौल में सबको मिला जुला करके Rahul Gandhi की ताजपोशी हो, या फिर सचमुच कांग्रेस में कुछ रिवाइवल की अभी भी संभावनाएं, अभी भी वो एनर्जी, ये स्पिरिट या फिर काम करने की जो आकांक्षाएं हैं वो बची हुई है। तो सवाल ये है कि ये आने वाले दिनों में दिखेगा, अगले दो तीन महीनों में जब कांग्रेस का ऑर्गेनाइजेशनल संगठनात्मक पोल होगा और उसमें देखने वाली बात होगी कि किस तरह से ताजपोशी होती है Rahul Gandhi की, जो कि अशोक गहलोत और उनके जो खास पसंदीदा लोग हैं वो चाहते हैं कि बिना गांधी परिवार के कांग्रेस एकजुट नहीं रह सकती, जो कि पहले इतिहास में हुआ है। जब कांग्रेस परिवार से गांधी परिवार को हटाया गया तो कांग्रेस में या तो डिवीजन हुआ या फिर सीताराम केसरी और इस तरह के जो लीडर थे उन्होंने कब्जा कर लिया था, जो कि कांग्रेस को एक इकट्ठा लेकर चलने में नाकाम रहे। लेकिन सवाल यह है, कांग्रेस के लिए सोचने वाली बात है कि कांग्रेस इससे और नीचे कहाँ जा सकती है, जिस तरह की उनका जो इलेक्ट्रॉल फुटप्रिंट बचा है, जिस तरह से लोकसभा में उनके सांसद हैं, वो अगले पाँच सात सालों में अगर आम आदमी पार्टी इसी तरह से ग्रो करती रही तो अगले पाँच सात सालों में वो कांग्रेस को रिप्लेस कर सकती है, क्योंकि जिन राज्यों में आप कांग्रेस को चैलेंज कर रही है वहाँ पे बाइपोलर पॉलिटिक्स है और वहाँ पर वो एक तरह से कांग्रेस को रिप्लेस करने की हालत में हो सकती है। शंकर अनिमेश, ThePrint. लेकिन आप हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करना ना भूलें, अपने कमेंट्स, अपने रिएक्शन लगातार हमें भेजते रहें।